जंगली जानवरों के आबादी वाले शेतर में जनहानी और पालतु पशूं की नुकसान की खबरे आए दिन आती रहती है फिलाल खबर आई है उदैपूर के बढ़ गाउं इलाके से जहां तेंदुव का मुवमेंट आबादी शेतर में बढ़ता नजर आ रहा है पालडी गाउं से बीती रात एक बच्छडे पर तेंदुव ने हमला किया और उसे उठा कर खेतों मिले गया और वहां उसका शिकार किया बच्छडे का शव बड़ी ही बत्तर हालत में वहां खुला हुआ पड़ा था सुबह खेत में मरे हुए बच्छडे को देखकर ग्रामीडों को इस बात की खबर मिली गामवासियों ने तुरन थी वन विभाग के लोगों को सूचना दी फिर भी घंटों तक विभाग से कोई भी करमचारी मौके पन नहीं पहुचा गाववालों से प्राब्द जानकारी के अनुसार देरा तेंदुवा बस्ती के बीच से होकर खेत के पास पहुचा इसके बाद बच्छडे को उठा कर खेत में ले गया और खेत में ले जाकर उसका शिकार किया ग्रामिनों ने बताया कि इससे पहले भी इस तरह के हाथ से अन्जाम ले चुके हैं और तेंदुवे का मूम्मेंट होता रहा है बाडों में गुसकर मवेशियों का शिकार बनाया जा चुका है वनविभाग को सारे मामले की जानकारी देने के बावजूद ही उनकी तरफ से कोई कारिवाई नहीं ली गई है ना ही ग्रामिनों की सुरक्षा के लिए कोई ध्यान दिया गया पालिडी के रहने वाले किशनलान ने बताया कि तेन्दुई ने पिछले कुछ महीनों में चार मवेशियों को अपना शिकार बनाया है वन विभाग को पिंद्रा लगा कर उसे पकड़ना चाहिए घरों के आज पास बने बाड़ों में तेन्दुई के आने से लोगों में भी देश्चत रहती है लोग सुबह, शाम या खास कर रात के अंधेरे के वक्त अपने घरों से निकलने से बच रहे हैं हमारे इस्टरग्राम पेज और फेस्बुक पेज को भी लाइक करें, फॉलो करें वहाँ पर भी आपको मिलती है तरह तरह के अपडेट्स हम पूरे राजस्थान से आपके लिए लाते हैं वो खास खबरें जो आपके लिए जरूरी है और वो भी पूरी बेबा की किसार पत्रकारिता के इस मुश्किल दौर में आपकी आवाज जिमेदारों तक पहुचाना ही हमारा लक्ष है और ये आपके सहीयोग के बिना संभव नहीं है हमारा सहीयोग करें स्वतंत्र पत्रकारिता में अपना योगदान दे और जॉइन बटन पर जाकर सद्यसिता ले चाहे सबसे जोटी सहायता के रूप में ही क्यों नहों जनता की वेबाग आवाज बने रहें उसके लिए सहीयोग आपको ही करना है सब्सक्राइब करिए और जॉइन बटन पर क्लिक कर सद्यसिता रहें कीजिए